दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों ये वीडियो भी आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि मैं आपको इस वीडियो में सात से आठ ऐसे प्रैक्टिकल पॉइंट्स बताने वाला हूँ जो आपको अपने घर पे या साइट पे Plumbing का काम कराते समय ध्यान में रखनी है। चाहे वो पाइप की क्वालिटी को लेके हो, चाहे वो आपके पाइप के साइज को लेके हो, और भी बहुत सी चीज़ें, जैसे कि आप यहाँ देख रहे होंगे कि साइड पे यहाँ पे आ, ceiling में पाइप को लटका कर जो ड्रेनेज सिस्टम है वो इंस्टॉल किया जा रहा है। तो ये भी मैं आपको बताता हुआ चलूंगा ताकि आपको काफ़ी हेल्प मिले और आप कुछ चीज़ अच्छा कर पाएँ। साथ ही मैं आपको बता दूं सबसे पहले कि जब आप कोई पाइप खरीदने जाते हैं तो आपको कुछ बेसिक चीज़ें पता होनी चाहिए जिससे दुकानदार आपको बेवकूफ़ ना बना पाए। और वो चीज़ होती क्या है, यहाँ पे मैं कंपनी की बात नहीं कर रहा, बट मैं एक बेसिक रहता है जो कि पाइप का प्रेशर रहता है। अब प्रेशर की बात करें, जैसे कि सामने आप देखोगे कि ये 6 केजी, यहाँ जो केजी दिख रहा है 6 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर का ये पाइप है, यानी कि ये इतना केजी तक प्रेशर को झेल लेगा, ये इसकी कैपेसिटी है। और नॉर्मली अगर मैं बात करूँ तो जैसे कि तीन का भी आता है, छः का भी आता है, दस का भी आता है, बारह का भी आता है, तो वो काफ़ी हैवी हो जाता है। आप इस पाइप को जो भी लेकर आ रहे हैं उसके जो कॉर्नर रहता है, उसका जो एज रहता है, मुंह पे उसके खड़े हो सकते हैं इस तरीके से और थोड़ा प्रेशर कर सकते हैं, खुद की बॉडी से कर सकते हैं। और साथ ही आप उसको जब बाद में देखेंगे तो जो जो उसका फेस रहता है, उसका जो शेप रहती है, उसमें कोई चेंजमेंट नहीं आनी चाहिए। अगर वो चेंजमेंट कर रहा है, वो मुड़ रहा है, दब रहा है, तो वो उतनी हैवी ड्यूटी नहीं है या फिर उतना अच्छा नहीं है जिससे आप उसको यूज़ कर पाएँ। आप चाहें तो इस पाइप के या जो आप लेके आएंगे उसके बीच में खड़े हो सकते हैं और उस चीज़ को भी आप एक बहुत ही कम समय में साइट, मतलब जो आप अगर शॉप पे भी जा रहे हैं तो ये ये प्रैक्टिस अपना सकते हैं और देख सकते हैं कि ये ठीक है या नहीं है। क्योंकि मुझे उम्मीद है शायद बहुत से लोगों को जो मैंने अभी आपको बताया ये नहीं पता होगा। देखो आप 12 केजी 10 केजी भी जा सकते हैं, लेकिन वो बहुत ज़्यादा हो जाता है हैवी, वो समरसेबल वगैरह में यूज़ किया जाता है, लेकिन मैं नॉर्मली घर की बात कर रहा हूँ, ड्रेनेज के लिए कर रहा हूँ। तो आप वहाँ पे 6 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर का पाइप खरीद सकते हैं। ये आप जब आप देखते हैं कि ड्रेनेज हो या हमारा जो रेन वाटर पाइप हो उसमें यूज़ कर सकते हैं, उसमें ईजिली पानी आपका प्रेशर हो जाता है। अभी हम आगे ये भी बात करेंगे कैसे हम प्रेशर को बाइफर्केश या डिस्ट्रीब्यूट करते हैं जिससे पाइप पे ज़्यादा लोड ना आए। पर उससे पहले हम बात कर लेते हैं कि पाइप के साइज क्या होने चाहिए ज़्यादातर। देखो जो अगर आप रेन वाटर पाइप यूज़ कर रहे हो, जो बारिश का पानी है, तो उसका चार इंची का पाइप यूज़ कर सकते हो। जो हमारा सीवर का पाइप होता है जो जिसमें ड्रेनेज स्लज जाता है वो छः इंची का यूज़ कर सकते हो। और जो हमारे पाइप रहते हैं जिसमें बाथरूम का पाइप रहता है, वॉल्वेशन का पॉइंट रहता है, उसमें आप तीन इंची का पाइप यूज़ कर सकते हो, जिसमें हमारा कपड़े धोने का पानी, नहाने का पानी या वॉल्वेशन का जाता है। जब आप ये फिटिंग जान लेते हो तो उसके बाद हमारी वॉल फिटिंग होती है इस तरीके से जो आप देख रहे हैं। अगर आप चाहते हैं कि इसकी मैं एक सेपरेट अलग से वीडियो बनाऊं कि किस पॉइंट की कितनी हाइट होनी चाहिए, कितनी डिस्टेंस होनी चाहिए, तो भी मैं आपको बना दूंगा। बट मैं आपको बताऊं पहले, जब आप इस तरह की फिटिंग करते हैं तो उसके बाद हमारा सबसे पहला होता है टेस्टिंग। एक टेस्टिंग मशीन आती है, उससे प्रेशर चेक किया जाता है, उससे आपका देखा जाता है कहीं से जॉइंट तो नहीं छूट रहा है खाली। उसके बाद ही आप इसके ऊपर टाइल्स लगाते हैं। तो पहला आपका जब फिटिंग कर देते हैं तो प्रेशर मशीन से इसके जॉइंट्स चेक किए जाते हैं, कहीं से कोई पाइप लीक तो नहीं कर रहा, क्योंकि अगर एक बार टाइल लग गई तो फिर बाद में आप उसको ठीक नहीं कर सकते। सेम चीज जब आप पीवीसी में इस तरीके से भी हैंगिंग कर रहे होते हैं तो जो सॉल्वेंट होता है, केमिकल होता है, सॉल्वेंट कह लीजिए, उसको बहुत अच्छे से लगाना होता है, जिससे जो जॉइंट है वो प्रॉपर तरीके से फिल हो जाए और आपको आगे चल के लीकेज की प्रॉब्लम ना हो। काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, ज़्यादातर लोगों में क्या होता है कि Plumbing के पाइप कुछ समय के बाद ही लीक करने लगते हैं। और जैसे मान लीजिए यहाँ आप देख रहे होंगे तो ये तो बेसमेंट है, और बेसमेंट में ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि इसको Ceiling में कवर नहीं करते। बहुत से लोग क्या होते हैं जब अपने घर में करते हैं जिसमें उनको पाइप्स, पाइप जो है बीम के थ्रू आउट भी निकालने पड़ जाते हैं, तो वहाँ पे Ceiling करके इसके जो दिख रहा होता है उसको हाइड किया जाता है, दुब-, दुबकाया जाता है या हिडन किया जाता है। तो उस कंडीशन में जब अगर कोई लीक लीकेज होती है तो Ceiling में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है और आपका काफ़ी नुकसान हो जाता है। तो इसलिए जो सॉल्वेंट है वो आपको अच्छे से लगा लेने हैं और इसकी जो जॉइंटिंग होती है वो प्रॉपर तरीके से फिल कर लेने हैं, ठीक है। चाहे वो आप दोनों पाइप में करें या फिर आप अच्छे से कोई भी सॉल्वेंट मार्केट से खरीद सकते हैं जो कि हमारा, अ, PVC Pipe को चिपका पाए। अभी मैं अगर और दूसरी चीज़ बात करूं तो वो मेरे हिसाब से ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। ये जैसे मान लीजिए कि आपका कोई दो मंजिल का मकान है और ऊपर से आपका पाइप आ रहा है, आपने स्लज का पाइप जो रखा वो चार इंची का रखा, यानी कि टॉयलेट सीट का पाइप जो है आपने वो चार इंची का रखा। और यहाँ अगर मैं बात करूँ तो ये पंद्रह मंजिल की बिल्डिंग है और पंद्रह मंजिल की बिल्डिंग से जो पाइप आ रहा था चार इंची का, तो उसको छह इंची में जॉइंट कर दिया गया, जैसे कि आप देख रहे हो, जिससे प्रेशर जो है वो डिवाइड हो जाए। ऐसे आप भी कर सकते हैं कि जो पाइप आप यूज कर रहे हैं दो मंजिल तीन मंजिल से, और आप उसको मेन लाइन में जो है उसका यूज कर सकते हैं छह इंची का, जिससे जो है वो प्रॉब्लम नहीं आएगी, जैसे कि अक्सर बंद हो जाते हैं पाइप, लीक हो जाते हैं। यहाँ कुछ एसेसरी है, यहाँ कुछ इस तरीके के जो हमारे एल्बो होते हैं, टी, ये हमारी टी है, इसको टी बोलते हैं, जिससे आप कुछ लोग इसको जंक्शन भी बोलते हैं। और टी यहाँ पे चार इंच की है, जिसको एक सौ दस एम एम में दर्शाया गया है, क्योंकि ये आउटर का डाया पकड़ा जाता है। और यहाँ पे अगर हम दूसरी बात करें तो एल्बो है, सॉकेट है, बहुत सी चीज़ें हैं। यहाँ पे रिड्यूसर भी होता है, यहाँ पे आ, काफ़ी सारी शेप के अनुसार इनके नाम दिए जाते हैं, जिससे आप अपने अनुसार पाइप को आ, अपनी आ, मोड़ पाएँ या फिर उसकी जो लाइन होती है उस हिसाब से उसको बिछा पाएँ, जहाँ मोड़ना है, जहाँ बैंड करना है, जहाँ सीधा लेके जाना है। अभी एक चीज़ ज़रूरी हो जाती है, वो होता है स्लोप। जब आप Plumbing का काम कर रहे होते हैं और पाइप की लाइन दे रहे होते हैं, चाहे आप बेसमेंट में दें, मतलब चाहे आप अंडरग्राउंड दें या आप आउटर में दें या ओपन फिटिंग दें, है ना, तो यहाँ पे जैसे हॉरिजॉन्टल पाइप है तो हॉरिजॉन्टल पाइप में जो है वो स्लोप का काफी ज्यादा मैटर करता है। तो स्लोप की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आप देखेंगे इस तरीके के पाइप जब आप Ceiling में लटकाएंगे तो चार इंची के पाइप में एक मीटर पे दो एम एम का स्लोप देना है, यानी अगर एक मीटर आपने दिया तो दो मीटर आपको आगे स्लोप करते डाउन करते करते लेके जाना है। ऐसी अगर हम बात करें छह इंची का पाइप अगर इस तरीके से आप दे रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे आपको हैंग करके हैंगिंग करके दिया जा रहा है, तो एक मीटर पे डेढ़ एम एम का स्लोप आपको देना है। तो ये मुझे उम्मीद है आपको क्लियर हुआ होगा। अभी हम बात कर लेते हैं इसके सपोर्ट की। तो जब जैसे कि आप देख रहे हैं इसका क्लब लगाया गया है, क्लम्प जो आप देख रहे हैं इसको क्लब लगा के आपको ऊपर से सपोर्ट किया जा रहा है। तो एक मीटर से डेढ़ मीटर पे आपको क्लम्प देना ही देना है। ये क्लिप आप जब देंगे तभी आपको अच्छे सपोर्ट हो पाएगा। ये चार इंची का पाइप है तो आप इस तरीके से दे सकते हैं एक मीटर पे। और जो आपका छह इंची का पाइप होता है, स्लज होता है, उसमें जो हमारी टॉयलेट का रहती है, वहां पे आप उसको एक से, मतलब मैं तो कहूंगा एक मीटर से भी कम में आप उसको दे सकते हैं, यानी कि एक मीटर पे आप उसको मिनिमम देना ही देना है। इसमें चार इंची में तो आप छह मीटर, सॉरी एक से डेढ़ मीटर दे सकते हैं, लेकिन यहाँ पे एक मीटर देना है। दीवार पे है तो आप उसको इस तरीके से क्लिप करेंगे और जो फास्टनट आता है उसकी तरीके से अगर आप उसको यूज करके देंगे तो काफी ज्यादा ठीक रहेगा। तो जब आपको सीलिंग्स के थ्रू आउट पाइप इस तरीके से देने होते हैं तो ये सभी बातें ध्यान में रखने जो मैंने आपको बताई है, चाहे वो पाइप के प्रेशर को है, क्वालिटी को लेके, साइज को लेके है, टेस्टिंग को लेके है, जॉइंटिंग करना हो, स्लोप हो, सपोर्ट हो, ये सभी चीजें आपको पाइप इस तरीके से देने में काफी हेल्प करेंगे। साथ ही मैं आपको फाइनल दिखा देता हूँ। तो फाइनल कुछ इस तरीके से निकला जाता है और यहाँ पे आपको ये पाइप ड्रेनेज का पाइप इस तरीके से चले जाएगा और यहाँ पे इसको कंक्रीटिंग कर दी गई ताकि ये कोई तोड़े नहीं इसको, और नीचे मैनहोल में जाके जो भी स्लज होता है वो आउटर चले जाता है। तो इस तरीके से आप ध्यान रख सकते हैं। और Plumbing की मैं आपको बताऊं कि जो सेपरेट वीडियो मैंने बोला कि आपको बाथरूम की टॉयलेट की फिटिंग का चाहिए तो आप कमेंट कर दीजिए, मैं उसके ऊपर एक वीडियो बना दूंगा। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.